और बच्चा लोग कैसे हो? चलो चलते हैं कुछ नया सा करने। बच्चों आज का वीडियो बहुत ही अलग है, आपको बेहद पसंद भी आएगा। कई जानकारी ऐसी मिलेंगी जो अभी तक आप नहीं जानते थे। जैसे कि मार्केट में पपीता हमें मिलता है, कोई अच्छा सा पपीता ढूंढकर हम ले आते हैं, अगर मीठा होता है तो उसी समय खा लेते हैं और अगर थोड़ा कच्चा होता है तो पेपर में लपेट कर रख देते हैं। अभी तक हम इतना ही जानते हैं पपीते के बारे में। आज जानेंगे कुछ ऐसे ट्रिक्स जो आपको बहुत पसंद आएंगे। यहाँ आज का सवाल है ये कि ज़्यादा पपीते जब आ जाएं तो उन्हें हम ज़्यादा दिन तक स्टोर कैसे करें। जैसे कि मार्केट में, मंडी में ढेर सारे पपीते आते होंगे, वो उसी दिन तो बेचते नहीं होंगे, उन पपीतों को वो लोग कैसे स्टोर करके रखते हैं बिना फ्रिज के। तो चलिए आज जानेंगे इसी के बारे में। तो आज मैं आपसे यही कहूंगी कि अगर पपीता कच्चा है तो उसे पेपर में अच्छे से लपेट कर रख दीजिए, बिना धोए ही, बिना कट करके ही उसे लपेट करके रखिए और दो दिन बाद वो पपीता आपका राइप हो जाएगा। लेकिन पपीता अगर राइप किया हुआ है या ज़्यादा है, जैसा कि आज मेरे साथ है, तो आप पपीते को फटाफट से वॉश कर लीजिए। वॉश करना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि उस पर जो केमिकल लगे हैं वो उसे राइप करने से बचाएंगे। तो उसे फटाफट से धो लीजिए। धोने के बाद उसे साफ कपड़े से पोंछ लीजिए। पोंछने के बाद आप उसे सिल्वर फॉइल, जो कि हमारे किचन में यूज होती है, उसे लपेट कर आप रखिए। फिर देखिए पपीता आप जितने दिन रखना चाहें बिना फ्रिज के भी वो बढ़िया का बढ़िया रखा रहेगा। और हाँ, चैनल पर अगर नए आए हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके इस फैमिली के मेंबर बन जाइए, वो भी फ्री में। तो चलते हैं बच्चों, अब पपीते के बारे में कुछ और जानेंगे। जैसे कि बड़े फ्रूट जो होते हैं, जैसे कि पपाया या वाटरमेलन, ये तीनों चीज़ें जो बड़ी होती हैं तो उन्हें हम अक्सर आधा कट करके खाते हैं, आधा रख देते हैं। अगर बाहर रखते हैं तो मक्खियां मच्छर से डर रहता है, फ्रिज में रखते हैं तो उसका मॉइस्चर चला जाता है और वो ड्राई ड्राई हो जाता है, उसका स्वाद भी कई बार बहुत डिफरेंट सा हो जाता है। ऐसा ना हो तो इसके लिए आपको जो भी आधा पपीता काटा है या फ्रूट काटा है उसे आप हमेशा क्लिंग रैप लगा कर रखें। उससे क्या होगा, वो फ्रूट का जो मॉइस्चर है, जो नमी है, वो बरकरार रहेगी, ड्राई नहीं होगा और उसका स्वाद भी नहीं बदलेगा। ये ट्रिक भी ज़रूर फॉलो कीजिए बच्चों। और हाँ बच्चों, पपीते के छिलकों को फेंकने से पहले ये वीडियो को आराम से देखिए, सोचिए, उसके बाद ही छिलकों को फेंकना शुरू कीजिए। जब भी हम पपीता खाते हैं उसके बाद करते क्या है, पपीते के छिलके को हम डस्टबिन में बाहर फेंकने जाते हैं। फेंकना भी चाहिए क्योंकि छिलके को तो हमेशा हमें फेंकना चाहिए, लेकिन आज का वीडियो आप ज़रूर देखिए। आज के बाद मुझे नहीं लगता आप पपीते के छिलकों को फेंकोगे। क्या कीजिए, एक बड़े बर्तन में रख दीजिए। वैसे तो इसे दो तीन दिन आप पानी डालकर रख दीजिए, उसके बाद वो बहुत बढ़िया काम करेगा। पर उसको डालने के बाद कई बार घर में स्मेल आ जाती है, वो स्मेल सबको पसंद नहीं आती है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पर पपीते के छिलकों को लीजिए और उसे एक बड़े बर्तन में खूब सारा पानी डालकर उसे बॉयल करके गैस पर और ठंडा कर दीजिए। ठंडा हो जाएगा ना तो वो पानी पीला हो जाएगा। पपीते के छिलके में मोनोसैचुरेटेड फैट समेत तमाम खास तत्व पाए जाते हैं। पपीते के जो भी छिलके में प्रॉपर्टीज थी वो सारी पानी ने एब्जॉर्ब कर ली हैं। अब ये पानी अमृत के समान हो गया है। अब ये पानी को ना आप छान कर आप एक बॉटल में भर लीजिए। इस बॉटल से आप अपना हेयर वॉश कर सकते हैं। हेयर के लिए बहुत बढ़िया काम करेगा, ये चमक लाने के लिए, उसकी ग्रोथ के लिए बहुत बढ़िया काम करेगा। आप हफ्ते में एक आध बार तो इसे ज़रूर यूज़ कीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। चलिए इसका दूसरा भी यूज़ आपको बताती हूँ। अगर आप हेयर में वॉश नहीं करते इससे तो कोई बात नहीं, आप कम से कम फ्री की चीज़ को थोड़ी सी मेहनत से अपने पौधों में जान डालिए। जी हाँ, ये पौधों में जान देगा। ये पानी ठंडा होने के बाद ये खाद का काम करेगा। अक्सर आप खाद के लिए खूब पैसे खर्च करते हो और अभी गर्मियों का टाइम है, ये पानी वाली खाद ये आप पौधों में ज़रूर डालिए और पौधों में ना नई जान डालिए। आप इसे डालकर बहुत अच्छा काम करने जा रहे हैं। और हाँ, गर्मी आ रही है इस वक्त, हम जब कभी कहीं बाहर से आते हैं तो हमारी स्किन ना जल रही होती है धूप की वजह से। तो ऐसे में फटाफट से अगर आपके घर में पपीता है, उसके छिलके, पपीते तो आप खुद खा जाइए, लेकिन उसके छिलके जो डस्टबिन में फेंकने जा रहे थे उससे आप फेस पर, हाथों पर, पैरों पर उसे मल लीजिए। उसके बाद 10 मिनट बाद आप ठंडे पानी से उसे धो लीजिए, आपको इतना अच्छा फील होगा। ये ट्रिक आप आजमा कर देख लीजिए। और हाँ बच्चों, जाते जाते एक छोटी सी ट्रिक आपके साथ और शेयर कर रही हूँ। जैसे कि पपीते के छिलके के आपने बहुत सारे यूज़ तो देखे, लेकिन पपीते के छिलके के कुछ और भी यूज़ हैं। जैसे कि अगर पपीते के छिलकों में पानी डालकर हम ग्राइंड करें और छान के किसी डायबिटिक मेंबर को देते हैं तो उनको, उनकी भी डायबिटीज़ काफ़ी कंट्रोल में रहेगी, क्योंकि उनमें कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो इस डायबिटीज़ को कंट्रोल करने में मदद करेगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए फ्रेंड्स और फैमिली को।